by folding this paper we will show that all the three angle bisectors of any triangle intersect at a point सबसे पहले हम कोई भी त्रिकोन बनाएंगे यह ऐसा नहीं है कि यह आईसोसलिस ट्राइंगल है या एक्विलाटरल यह कोई भी एक त्रिकोन है इसको स्केलीन भी बोलते हैं इसका मतलब कि इसके तीनो कोण अलग-अलग मापके हैं अब हम इस त्रिकोन की नीचे वाली भुजा पर मोड़ते हैं फिर दूसरी भुजा को मोड़ते हैं और अब इस भुजा को दूसरी भुजा के उपर रखते हैं यह जो लाइन हुई यह इस कोण का एंगल बाइसेक्टर है और हम यहां पर एक लाइन खीज़ते हैं इसी तरह से यह तीसरी भुजा भी मोड़कर हम दूसरी भुजा के उपर रखते हैं ऐसा करने से यह कोण और यह कोण बराबर हो जाते हैं इसलिए यह लाइन एंगल बाइसेक्टर है और अब हम यह तीसरी लाइन इसके उपर रखेंगे तो इस कोण का एंगल बाइसेक्टर निकालेंगे और ऐसा करने से हमने पाया कि यह एंगल बाइसेक्टर भी बाकी दोनों एंगल बाइसेक्टर से जाकर मिल गया बिलकुल उसी पॉइंट पर इस प्रयोक से हम ये दिखा सकते हैं कि किसी भी त्रिकोंड के एंगल बाइसेक्टर एक ही पॉइंट पर मिलते हैं